Good morning six class, welcome back. तो जैसे कि हम एग्जाम से पहले फ्रैक्शंस चैप्टर कर रहे थे, ठीक है, उसकी हमने फाइव एक्सरसाइजेस कर ली थी। तो आज हम कौन सी करेंगे? सिक्स पॉइंट सिक्स एक्सरसाइज। तो आपका क्वेश्चन क्या है बच्चे? सॉल्व। अब देखें इनमें क्या है, हमने पहले जो किए थे फ्रैक्शंस वाले सॉल्व, उनमें क्या था, उनका डिनोमिनेटर सेम था, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर क्या है, डिनोमिनेटर डिफरेंट है, ठीक है। तो देखेंगे हम कि इनको कैसे करना है। तो देखें बच्चे कैसे करेंगे। जैसे यहाँ पर ए पार्ट है two by three plus one by seven. अब देखो डिनोमिनेटर क्या है, दोनों ऑड नंबर्स हैं, एक ही टेबल में नहीं आएंगे, ठीक है। थ्री के टेबल में सेवन नहीं आता, या फिर कोई और ऐसा नंबर नहीं है जिसमें ये दोनों आते हों। तो सिंपल है, क्या करना है, इन दोनों को करना है मल्टीप्लाई। क्या करना है, मल्टीप्लाई। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन लिख लिया। बाकी वैसे ही नीचे वाले नंबर के साथ इसको डिवाइड, जो आंसर आएगा उसको ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई। जैसे थ्री कितने ज़ा ट्वेंटी वन होता है, सेवन ज़ा होता है, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो हमें क्या करना है, जब हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया, हम इन दोनों को करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है, ये भी मेथड है। टू सेवन ज़ा फोर्टीन प्लस थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है, तो क्या बन गया, अगर हम ऐसे करेंगे तो भी ठीक है, नहीं तो अगर डिवाइड वाला करना चाहते हैं तो वैसे करेंगे। देखो थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस थ्री सेवन कितने ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री, तो क्या आ गया fourteen plus three upon twenty one आ गया सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी वन, ठीक है। दो मेथड्स होते हैं, चाहे आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके करें या फिर डिवाइड और मल्टीप्लाई वाले मेथड से करें, ठीक है। वैसे बी पार्ट देखें क्या है, three upon ten plus seven upon fifteen. अब ये दोनों नंबर जो हैं वो फाइव के टेबल में आते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, इनका एलसीएम लेंगे। क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो एलसीएम लिया, टेन और फिफ्टीन लिख दिया, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू वन ज़ा टू, और थ्री तो आता नहीं है तो थ्री को वैसे ही उतार लिया, थ्री वन वन का वन और थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। ये एलसीएम आपने पहले भी पढ़ा है कैसे करते हैं, ठीक है बच्चे। तो एलसीएम क्या आ गया, फाइव टू ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी, तो ये आ गया इसका एलसीएम थर्टी, ठीक है। अब देखें टेन कितने ज़ा थर्टी होते हैं, थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, प्लस फिफ्टीन कितने ज़ा थर्टी होते हैं, टू ज़ा टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ठीक है। तो ये आ गया, प्लस कर लिया ट्वेंटी थ्री अपॉन थर्टी, ठीक।
नेक्स्ट देखें दोबारा से, ये दोनों जो हैं एक कोई भी मतलब किसी भी टेबल में नहीं आते इकट्ठे, तो इन दोनों को कर लेंगे हम मल्टीप्लाई। नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, तो फिर देखें नाइन कितने ज़ा सिक्सटी थ्री, सेवन ज़ा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट प्लस सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, नाइन टू ज़ा एटीन, ठीक है। तो क्या आ गया प्लस करके forty six upon sixty three, ठीक है बच्चे। डी पार्ट देखें, ये भी सेम है, किसी के टेबल में नहीं आते, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन कितने ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री ज़ा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री कितने ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन ज़ा सेवन वन ज़ा सेवन, तो प्लस करेंगे क्या आ गया twenty two upon twenty one, ठीक। वैसे ही सेम क्या बन क्या बनेगा फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ठीक। आ, फिर उसके बाद फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव, प्लस किया तो बन गया सेवनटीन अपॉन थर्टी, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई वाला जो है वो आप चाहे रहने दें, ठीक है, बड़ी बार होता है कि कंफ्यूजन हो जाती है। ये मेथड जो है वो इजी भी है और सुटेबल भी है, ठीक है। ये वाला मेथड यूज करेंगे डिवाइड, नीचे वाले के साथ डिवाइड, जो आंसर आएगा ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई। इनको भी सेम वैसे ही किया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, तो क्या आ गया फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन, तो बन गया प्लस करके ट्वेंटी टू अपॉन फिफ्टीन, ठीक है बच्चे। ये भी वैसे ही है सेम, ठीक। फिर हम करेंगे, ये देखो एक मल्टीप्लाई वाला, देखो five upon six minus one upon three, तो कैसे करेंगे, अब ये दोनों जो है एक ही टेबल में आ सकते हैं, तो हमने ले लिया एलसीएम, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, टू वन ज़ा टू और वन का वन, ठीक। तो क्या आ गया थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स आ गया इसका एलसीएम। करें डिवाइड, सिक्स कितने ज़ा सिक्स, वन ज़ा, तो वन फाइव ज़ा फाइव, माइनस थ्री कितने ज़ा सिक्स, टू ज़ा, टू वन ज़ा टू, तो क्या आ गया फाइव में से टू गए थ्री बाय सिक्स, तो ये कटता है थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, तो आ गया वन बाय टू इसका आंसर, ठीक है बच्चे। एक और सम देख लें, अब इसका भी हम एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा टेन आएगा, ठीक है। तो टेन वन ज़ा वन सेवन ज़ा सेवन, फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, तो किया माइनस आ गया थ्री बाय टेन, ठीक है। बाकी के पार्ट्स भी ऐसे ही हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू क्लास।